भूरु प्यारी साज संगे जी प्यार भरी रद्धा स्वामी जी साज संगे जी आज की वीडियो को पूरा जरूर देखिये अगर वीडियो अच्छे रखती है तो वीडियो को जरूर लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूले सासंग जी जैसा की आपको पता है आज मजूदा सरकार जानी बाबा जी का जनम दिन है और बाबा जी को करिसन के सासंगी कई तरह की गिफ्ट जो है देते हैं लेकिन बाबा जी उनके गिफ्ट नहीं लेते क्योंकि बाबा जी मानते हैं कि सिर्फ एक ही आप मुझे गिफ्ट दे सकते हो वो है आप भजन सिम्रन करोगे तो सासंगत जी ऐसे ही बाबा जी सभी सेवादारों के साथ बैठे हैं थे तो एक सेवादारनी बीबी बाबा जी के लिए कुछ गिफ्ट लेकर आती है तो बाबा जी कहते है कि बेटा तुम्हें तो पता है कि मैं कोई गिफ्ट नहीं लेता तब तुम मेरे लिए ये क्या लेकर आई हो वो कहती है बाबा जी आपके लिए ये गिफ्ट है मैं आपके लिए कुछ लेकर आई हूँ आप इसे जरूर रखिएगा मुझे अच्छा लेगा बाबा जी कहते हैं बेटा मैं किसी से कुछ नहीं लेता परला मैं कौन होता हूँ तुमसे लेने वाला तो मैं तुम्हारा गिफ्ट क्यों रखूँ बाबा जी से वो कहती है बाबा जी आप मेरे को अपनी बेटी मानते है ना तो आप ये गिफ्ट जरूर रखिएगा बाबा जी कहते है चलो ठीक है मैं तुम्हारा गिफ्ट रख लेता हूँ पर ये बतादो इस गिफ्ट में क्या है क्या वो कहते है बाबडी जब आप फ्री होंगे तब देखेंगे तो बाबडी कहते हैं कि ऐसा नहीं है बेटा सभी सेवादारों को तो पता लगे मेरी बेटी मेरे लिए क्या लेकर आई है जब बाबडी इस गिफ्ट को खोलते है तो उसमें बाबा जी की बहुत ही प्यारी फोटो होती है जो बच्पन से लेकर आई तक की फोटो है बाबा जी कहते हैं अरे वार ये तो तुने मुझे बहुत ही प्यारा गिफ्ट दिया है तुम्हारा ये गिफ्ट मैं अपने कमरे में लगाऊंगा बाबा जी से वो कहती है बाबा जी आप मेरे बाप है बहला एक बेटी अपने बाप को गिफ्ट देती है तो बाप को कैसा लगता है बाबा जी कहते है बेटा मुझे बहुत अच्छा लगा तुम्हारा गिफ्ट तुमने मेरी पुरानी यादे ताजा करती मेरे बच्पन से लेकर आई तक चितनी भी जादे थी वो ताजा हो गई बाबा जी से वो कहती है बाबा जी आपको अच्छा लगा ना मेरा गिफ्ट बाबा जी कहते हैं बहुत अच्छा और मैं इस गिफ्ट को अपने पास ही रखूँगा किसी और को नहीं दूंगा तो बाबा जी इसे वो लड़ बैटी इसकी कहते हैं बाबा जी आप अपना गिफ्ट अपने पास ही रखिए तो बाबा जी कहते हैं की बेटा ये तो गिफ्ट सही है लेकिन दूसरा गिफ्ट भी तुझे देना पड़ेगा वो कहती है बाबा जी कौन सा बाबा जी कहते है भजन सिम्रन करकर भजन सिम्रन करकर तुम मुझे मेरा सबसे अच्छा गिफ्ट दोगे तो वो कहती है बाबा जी मैं जरूर करूंगे बाबा जी कहते है ये बात है बेटा अब भजन सिम्रन पर ध्यान दीजिए तो वो ही मेरे लिए सबसे अच्छा गिफ्ट है तो साथ संगा जी यह रही मेरी आज की वीडियो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए और सभी साथ संगा जी को मेरी तरब से प्यार भरी राधा स्वामी जी